हेलो दोस्तों मैं विवान वर्मा विवो मैथ क्लासिज की यूट्यूब चैनल में अपका सौगत है आज का हमारा टॉपिक है यूनिट डिजिट यूनिट डिजिट की बात करें तो आमतावर पे जो परिच्छाएं SST, Bank और Railway दरा अज़ित की जाती हैं उनमें यूनिट डिजिट की प्रस्ण बहुत ही पूचे जाते हैं साथ ही स्टेट के परिच्छाओं में भी यूनिट डिजिट की कुछ प्रस्ण हमको देखने को मिलते हैं आज के टॉपिक की सुरुआत करें तो हमारा टॉपिक यूनिट डिजिट है जिसमें से हमें प्रस्टन दो टाइप के मिलते हैं पहला या तो वो question product की form में होगा second type या तो वो power of a number या तो वो किसी number की power की form में होगा तो यदि हम अपने पहले type पर बात करें product product of a number में तो इसमें हमें मान लिए एक question दिया है 584 x 389 x 476 x 786 यह हमें question दिया है इसमें हमें unit digit find करना है unit digit find करने के लिए सबसे पहले हम इनके unit digit को देख लेंगे जैसे कि हमें दिख रहा है 496 and 6 सबसे पहले हम क्या करेंगे 4 का 9 में multiply करेंगे 36 यहां से हमें unit digit 6 मिला 6 का again हम 6 में multiply करेंगे जिससे हमें again 6 unit digit मिलेगा और 6 का again फिर 6 में multiply करेंगे जहां से हमें finally unit digit 6 मिला यह हमारा answer होगा अगले question की तरफ बढ़ते हैं मान लिए question हमें दिया है 25 x 26 x 31 तो यहां हम 5 का 6 में multiply करेंगे 30 आएगा जहां से unit digit 0 मिला 0 का 1 में multiply करेंगे जहां से हमें finally 0 answer मिल जाएगा थर्ड question की तरफ बढ़ते हैं 355 x 451 x 362 तो यहां पर हम क्या करेंगे सबसे पहले unit digit हमें 5 दिख रहा है 5 का multiply करेंगे 1 में तो 5 बंजा 5 यहां से हमें 5 मिल जाएगा 5 का बन में multiply 5 मिलेगा 5 का again 2 में multiply करेंगे तो यहां से 10 जहां से हमें unit 1 zero मिलेगा तो यह हमारा answer हो जाएगा जब भी हम 5 की बात करते हैं तो यहां पर एक चीज हमको देखने को मिलती है 5 का जब हम किसी even number में multiply करते हैं तो वहां से unit digit 0 और 5 का जब हम odd number में multiply करते हैं तो वहां से हमें unit digit 5 मिलता है अपने दूसरे type की तरफ हम बढ़ते हैं जहां पे हम power of a number की बात करेंगे power of a number मतलब question जो होगा वो किसी संख्या की power की form में दिया होगा और हमें unit digit ग्याद करना है तो इसमें हम सबसे पहले बात करेंगे power of 2 मतलब 2 की घाद के रूप में जो संख्यायन दी होंगी उनके unit digit कैसे ग्याद करते हैं वो हम यहां पे सीखेंगे let's suppose एक question ले ले लेते हैं 2 की घाद 27 2 की power 87 इसका unit digit हमें find करना है तो हम क्या करेंगे तो सबसे पहले इसका general rule हम find out करते हैं जैसे की 2 की power 1, 2 आ जाएगा again 2 का multiply करेंगे 2 की power 2, 4 4 में फिर 2 का multiply करेंगे 2 की power 3, यहां से हमको 8 मिला unit digit और फिर again 2 की power 4 करेंगे तो यहां से unit digit 6 मिलेगा अगेन इसी क्रम में हम आगे बढ़ते रहेंगे तो 2 की power 5 करेंगे तो हमें फिर से 2 मिलेगा 2 की power 6 करेंगे अगेन हमको फिर से 4 मिलेगा तो हम देख रहे हैं कि 2, 4, 8, 6 फिर 2, 4, 8, 6 मतलब यहां से संख्याओं का repetition चालू हो जाता है चार अंक के बाद संख्याओं का होती है रिपीट करने लगती है तो जब भी हम 2 की power की question को हल करेंगे तो हम वहाँ पे संख्याओं को 2 की घात 4 के रूप में break करेंगे यह चीज़ आपको याद रखना है कि यहाँ पे संख्याओं का 4 के बाद repetition होने लगता है तो हम देखेंगे यहाँ पे जो repetition हो रहा है वो power 4 की रूप में हो रहा है और जो संख्याओं हमें मिल नहीं है वो क्या है 2, 4, 8 और 6 अब इसके आगे हम बढ़ते हैं जैसे power of 3 की बात कर लेते हैं यदि किसी question में 3 की घाथ के रूप में question दिया है तो वहाँ से हमें unit digit कैसे मिलेगा तो इसके लिए हम देखते हैं 3 की power 1, 3 हो जाएगा 3 की power 2, यहाँ से हमें 9 मिल जाएगा again इसका 3 में multiply करेंगे तो यहाँ से हमें unit digit 7 मिलेगा और 7 का again 3 में multiply करेंगे तो unit digit हमें 1 मिलेगा इसी तरह जब हम आगे भी multiply करते रहेंगे तो 3 की power से unit digit 3 मिलेगा 3 की power 6 से unit digit 9 मिलेगा 3 की power 7 से unit digit 7 मिलेगा 3 की power 8 से unit digit 8 मिलेगा तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि 3, 9, 7, 1 again 3, 9, 7, 1 4 term के बाद संख्याओं का क्या होता है repetition चालू हो जाता है संख्याओं अपने आपको दोहराने लगती है तो यहाँ से हमें पता चल जाता है कि 3 की घात के रूप में जो संख्याओं होती है उन में power 4 के रूप में repetition होता है मतलब जो भी घात हमें दी होगी उसको हम 4 के रूप में break करेंगे आगे हम बढ़ते हैं अपने नए रूल की तरफ power of 4 के रूप में जब कोई संख्याद दियोगी तो वहां हम क्या करेंगे 4 की power 1 4 हो जाएगा 4 की power 2 unit is 6 हो जाएगा अगेन हम 4 में multiply करेंगे 4 की power 3 unit is 4 होगा 4 की power 4 unit is 6 4 की power 4 unit is 6 यहां पर हम देख रहे हैं कि 4, 6, 4, 6 मतलब 2, 2 पर संख्याओं का repetition चालू होता है तो यहां से हमको एक तो general चीज यह पता चल गई कि जो power होगा वो 2 के रूप में break करना है दूसरा यहां पर एक सीधा-सीधा result हमको यह मिल जाता है कि जब भी 4 की power कोई even number होगा तो वहां से हमें result 6 मिलेगा 4 की power में कोई odd number होगा तो वहां से हमें result 4 मिलेगा even में 6 and odd में 4 यह हमें एक general result याद रखना है तो जब भी 4 की power में कोई संख्या दिखेगी वहां से हम direct answer अपना ग्याद कर पाएंगे इसी क्रम में अगर हम आगे बढ़ें तो power of 5 की बात कर लेते हैं तो हमें दिख रहा है 5 की power 1 क्या होगा 5 की power 1 यहां से unit is it हमें 5 मिलेगा 5 की power 2 unit is it यहां से फिल 5, 5 की power 3 again unit is it 5 हम देखते हैं कि बार बार 5 ही मिल रहा है तो यहां से एक निसकर से सीधा यह निकलता है कि 5 की घात कितना भी हो always unit is it 5 ही मिलेगा 6 की बात कर लेते हैं तो 6 की power 1 6 6 की power 2 again 6 6 की power 3 unit is it again 6 तो यहां से एक और result मिलता है कि 6 की घात चाय जितनी भी हो always इसका answer 6 ही आना है power of 7 की बात करें तो यहां से हम देखते हैं कि 7 की घात 1, 7, 7 हो जाएगा, 7 की घात 2 करेंगे तो यहां से unit digit 9 हो जाएगा, 7 की घात 3 करेंगे तो unit digit 3 मिलेगा, और जब 7 में फिर multiply करेंगे तो 7 की घात 4, मतलब unit digit 1, again इसके आगे करेंगे तो फिर 7, 9, 3, 1, तो यहां से हमें यह पता चल रहा है कि संख्याएं फिर 4 के बाद repeat कर रहेंगे, तो यहां से एक general इसका जो निसकर्स हम लोग बनाते हैं, वो क्या है, 7, 9, 3, 1 का repetition, और जो power होगी वो 4 के term में repeat होगी, power of 8 की बात कर लें, मतलब यदि कोई question 8 की घात के रूप में दिया है, तो उसे हम कैसे solve करेंगे, उसके लिए हम समझते है, 8 की घात 1 क्या हो जाएगा, 8 की घात 2 unit digit 4 मिलेगा, 8 की power 3 यहां से unit digit हमें 2 मिलेगा, और 8 की power 4 यहां से unit digit हमें 6 मिलेगा, फिर जब हम इसके आगे कर लाइते हैं, तो यहां पर जो होगा, यह भी power 4 के रूप में repeat करेगा, एक और last बचा है, जो power of 9 के term है, इसके बाद हम प्रस्नों की बात करेंगे, 9 की घात 1 यहां से unit digit 9 मिलेगा, 9 की घात 3 यहां से unit digit 9 मिलेगा, और 9 की घात 4 यहां से unit digit 1 मिलेगा, तो यहां पर हम देख र और जो हमें result मिलेगा, वो even होगा, तो 1 और odd होगा, तो 9, यहां पर सिर्फ दो ही उत्तर की possibility है, जो 1 और 9 होगे, आए प्रस्नों की तरफ बढ़ते हैं, हमारा पहला प्रस्न है, जितने भी अभी हमने rule पड़े हैं, उनी पर आधारित प्रस्नों को देखेंगे, ताकि उन rules को clear कर सके, सबसे पहले हम दो की बात करते हैं, यदि दो की घात 56 की रूप में कोई question दिया, और इसका unit पूछ रहा है, तो हमने पहले ही बताया है, कि 2 में क्या होता है, 4-4 पर repetition होता है, तो सबसे पहले हमारा काम यही होगा, कि जो भी हमें power के रूप में संख्या दी है, उ general rule अपना देखते हैं, तो यहां पर हमें पता है कि 4 पर repetition होता है, और result जो हमें मिलता है, वो 2, 4, 8 और 6 मिलता है, इतना देखने के बाद हम अपने प्रशन पर वापस आते हैं, यहां पर हम क्या करेंगे, power को 4 की रूप में ब्रग करेंगे, 2 की power 4 की रूप में लिखेंगे तो हम देखते हैं, 4 से 5 में ब्रग करेंगे, तो 4 यहां से 1 गटेगा, 4 फोर जा 16, तो यहां पर हमें 2 की रहाद 4 की रहाद 14 मिल गया, अब हम देख रहे है, 2 की power 4 का result यहां पर क्या दिया है, 6 दिया है, तो इसलिए हमारा यह result भी क्या हो जाएगा, 6 हो जाएगा, यह हमार अगले प्रिसलिक के तरफ बढ़ते हैं, यहां पर हमें दिया है, 3 की power 87, तो जरा हम 3 वाला रूल याद करते हैं, तो वहां पर भी हमें पता है, कि जो संख्याएं थी, वो 4 चार के रूप में रिपीट होती थी, तो इसको भी हम 4 के रूप में ही तोड़ेंगे, तो 3 की power 4 क तो हम क्या करेंगे, 4 यहां पर एक रूप में लिख लेंगे, तो इसको 3 की power 3 की रूप में आगे लिख लेंगे, तो यहां से हमें कितना मिल जाएगा, अब 7 into 1 करेंगे, तो यहां से हमें डिल जाएगा, अपने अगले प्रस्न की तरफ बढ़ते हैं जैसे हमें 4 की पावर 56 दिया है हमने सबसे पहले simply बता दिया था कि 4 की पावर में जो हमें होते हैं दो जल्ड मिलते हैं यदि power even है तो answer 6 होता है और power odd है तो answer 4 होता है प्रस्न जैसे 4 की पावर 53 हैं सेम कोस्चन है बस också power क्या है यहान पे even ओ riders है तो answer हमारा क्या हो जाएगा अगला कुस्चन दिखते हैं 5 की पावर 25 5 की के केस में मैंने बताया था कि 5 की पावर चाहें जितना हो 1 Jenn haw सब hacemos मैं पजािता है कि पावर जोगी फौर के रुप में रेपीट करेंगि इसका प्रत की चार चार की घार कितना हो जाएगा 1212 48 एक बचेगा, उसको हम इंटू के रूप में लिख लेंगे, अब हमें पता है, साथ की घाट, चार उपर जैसे हमने देखा था, 7 की power 4 का unit digit क्या था? 1 था तो 1 लिख लेंगे और 7 क्या है? ऐसे ही लिख लेंगे तो 7 into 1 यहां से हमें unit digit 7 मिल जाएगा आगे बात करते हैं 9 की power 89 9 के case में हमने बताया था कि दो result होते है even का और odd का even में क्या होता है? 1 होता है और odd में क्या होता है? 9 होता है लाइक करें और हमारे चैनल को सस्क्राइब करें जय हिंद